असलाम लिंकूम और वेलकेम बैक टो मैं चैनल आज मैं बनाओंगी पीजा और अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज सब्सक्राइब कर दें इधर मैंने एक बॉल में तीन कप मैदा लिया है अब इसमें एक टेबिल स्पून बटर डालेंगे यीस डालेंगे डो टेबिल स्पून चीनी डालेंगे एक टीज स्पून और नमक हस्वेजाएका अब इन ड्राइ इंग्रीडियन्स को अच्छे से मिक्स कर लेंगे मिक्स करने के बाद इसमें पानी डाल कर इसको गून लेंगे और रेंड में थोड़ा सा ओयल लगा कर इसको दो से तीन घंडे तक रख देंगे याँ पे पेन में एक टेबिल स्पून ओयल डालेंगे एक टीस्पून क्रश किया हुआ या कूटा हुआ लसन अब इसमें चिकन डाल देंगे पान से छे बोटियां चिकन का कलर चेंज होने तक इसको पकाएंगे कलर चेंज होने के बाद इसमें हल्दी, जीरा, धनिया और लाल मुचो का पाउडर डालेंगे एक टीस्पून आदा का पानी डालेंगे और नमक हस्पेसाय का अब इसको बीस मिलर तक पका लेंगे ताकि चिकन अच्छे से गल जाए चिकन बन गया है, अब हम इसको साइड में कर देंगे अब इसी पेन में एक बड़ी शिमला मेच और एक प्यास डालेंगे कटी हुई और इसको एक मिनट तक फ्राइड कर लेंगे ताकि इसमें अच्छा सा फ्लेवर आ जाए दो गंटे हो चुके हैं और यह डो हमारा तयार है, अब हम इसको फिर से गुन कर दो पेड़े बना लेंगे यहां पे मैंने पीजा पेन को अच्छे से ग्रीस कर लिया था और अब हम इसमें डो रखेंगे और इसको पूरे पेन पे फेला देंगे अगर आप यह नहीं करना चाहते हैं तो जैसे हम रोटी को बेलते हैं वैसे आप डो को बेल सकते हैं नारो को चाहें तो आप इसे फोल्ड कर सकते हैं यहां पे मैंने रेडी मेड पीजा सॉस लिए अब इसके दो टेबिल स्पून डालेंगे चिकिन जो हमने बनाया था उसके छोटे पीसिस करके डालेंगे शिमला में चोट्यास डाल देंगे मुजरिला चीज डालेंगे चीज आप अपनी मर्जी से जितना चाहें डाल सकते हैं उपर से हरी मिर्चे रखेंगे अगर आपको नहीं पसंद तो ना रखें अब इस पीज़ा को 20-25 मिनट तक पतीले में बेक कर लेंगे हाइ फ्लेम पे पीज़ा बनके तयारे और अब इसको डिश आउट कर लेंगे अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो लाइक, शेर और सबस्क्राइब जरूर कर दे और अगर आप मेहंदी में इंटरेस्टेड हैं तो मेरे दूसरा चैनल को भी सबस्क्राइब जरूर कर दे और लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा झाल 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 झाल